तो दुनिया के तीसरे सबसे रईस इंसान गौतम अडानी और एशिया की सबसे बड़ी स्लम धारावी, इन दोनों को जो एक चीज कनेक्ट करती है वो है धारावी रीडेवलपमेंट प्लान। प्लान ये है कि भाई धारावी को रीडेवलप किया जाए। इसके लिए बिड हुई थी और बिड निकली अडानी ग्रुप के नाम, जिन्होंने 5069 करोड़ में धारावी को रीडेवलप करना प्रपोज किया है। दूसरे नंबर पे थे डीएलएफ, जिनका प्रपोजल कुछ 2000 करोड़ का था। अब धारावी का ये जो रीडेवलपमेंट प्लान है, इसमें क्या कुछ है, धारावी खुद क्या है और धारावी बनी कब थी और क्यों, इन सब पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहली बात, धारावी इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसकी लोकेशन बहुत खास है। 2.8 स्क्वायर किलोमीटर में फैली धारावी की स्लम, जो दुनिया का रिचेस्ट बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है बीकेसी यानी कि बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स, उसके बहुत नज़दीक है। काफ़ी संभावनाएं हैं यहाँ पर। और उसके अलावा धारावी की अपनी एक वैल्यू है, अपना एक कल्चर है। यहाँ पर एक लाख से ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलता है, यहाँ साठ हज़ार से ज़्यादा फैमिलीज़ रहती हैं, बारह हज़ार से ज़्यादा यहाँ पर कमर्शियल कॉम्प्लेक्स हैं और मोटा मोटी दस लाख लोगों के रहने का ठिकाना है धारावी। वैसे धारावी टूरिस्ट प्लेस भी है। स्लम डॉग मिलियनेयर बनने के बाद काफ़ी सारे लोग यहाँ पर एज ए टूरिस्ट घूमने आते हैं। गली बॉय जैसी फिल्मों ने इसमें और इजाफा किया है, लेकिन हमारे देश में आके कोई हमारे स्लम देखे ये अच्छी बात नहीं है, लेकिन हमारे देश की रियलिटी तो है। तो ये धारावी बनी कैसे थी? दरअसल धारावी अंग्रेज़ों की देन है, जिन्होंने 1882 में मजदूरों को किफ़ायती दरों पर मकान दिलाने के लिए धारावी को स्टैब्लिश किया। बाद में यहाँ पे लोग आते गए, कारवां तो नहीं बना, धारावी बन गई। और ये धारावी अब रीडेवलप होने वाली है। प्लान ये है कि 1 जनवरी 2000 से पहले से जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं उनको फ्री में मकान दिए जाएंगे, उसके बाद आने वालों को मकान की कीमत देनी होगी। बस अब उम्मीद कीजिए कि एशिया की ये सबसे बड़ी स्लम, जिन वजहों से कुख्यात थी, रीडेवलपमेंट प्लान के साथ दुनिया में विख्यात हो जाए।